तो हेलो फ्रेंज्स वेलकम तो मैं चैनल सिलिकॉन एच में नाम सुकविंदर है आज मैं आपके सामने एक ऐसे यह फोन्स लेके आया हूँ जिनमें आपको बहुत बढ़िया फिचर मिल जाता है वह है एक्टिव नॉइस कैंसलेशन अगर आप एक्टिव नॉइस कैंसलेशन आपको क्या क्या मिलता है इसके साथ तब तक अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने नहीं किया हुआ है तो क्या मिलता है तो तो फ्रेंज आपने इसके इन्बॉक्सिंग देखी आपने देखा इसका क्या क्या मिलता है अगर आप बात करें डिजाइन की तो देखिए यह फ्लेक्सिबल निक बैंड है और आपके जो बर्ट से यह मैगनेटिक मिल जाते हैं आपको इस पर कोई पावर अनौफ वाला उ अप्शन नहीं है तो यह सिंप्ली खली आपके सेक्यूरिटी फीचर के लिए है कि आप इसे जब विएर करते हो तो आप इसे अटाइच करके रख पाओ और इनका मैगनेट बहुत बढ़ी है अच्छा खासा पकड़कर रखता है जल्दी हिलता नहीं अपनी जगह से और इ कि स्टेबिटी बहुत अच्छी रहती है दस मिटर तक कोई शूज नहीं आते हैं और इसके लाव अगर बात करें पेरिंग की तो आपको सिंगल पेरिंग मिलता है डूल पेरिंग आप्शन नहीं है आप एक बार में एक डिवाइस ही करेकर रख सकते हो और जैसे कि आपको को कैंसल आप कर देए तो आपको बहुत अच्छे अब बात करें बात करेंग थी सब्लेंफट की डोनों ही काम करते हैं इसके बाष करते हैं बैटरी की तोफ्रेंटा इस पर जो इन-बिल्ट बैटरी वह वान 60 मिलियंप्रार की है लेकिन इनको उप्पो ने इतना अच्छा डिजाइन किया है या आपको एक्टिव नॉइस कैंसलेशन आउन करके भी रेटेड जो बैकप है ऑपो की तरफ से वह 15 घंटे का हाँ अपको पंदरा गंटे लगाता चलेगा और अगर आप उसे off कर देते हो active noise cancellation तो आपको 22 घंटे का music time देता है मेरी testing में मुझे तो मुझे active noise cancellation on करके और sound को around 80% में रखके भी इसमें 16 घंटे का backup मिला अच्छा खसा backup मिलता है और चार्ज होने में around 2 घंटे लग जाते हैं fast charging कोई ऐसा option नहीं दिया है उपो ने लेकिन आपको इतना जब talk time मिल रहा है तो अगर आपसे पंदर मिट के लिए चार्ज में लगा होगे तो आपको आदा एक गंटा तो आरांस चल जाएगा इसके और फीचर अच्छा यह है कि इस पर आपको type C support मिलता है तो अगर आप अच्छी केबल से चार्ज कर सकते हो तो आपको इस पर भी अगें अच्छा दिया हुआ है waterproof में यह IPX 4 certified है फ्रेंस थोड़ी बहुत स्वेटिंग वेरा में काम चल जाएगा बारिश में लेकर मत घुमियेगा बारिश में issues हो सकते हैं क्योंकि IPX 5 चाहिए minimum बारिश के लिए तो आसे नॉर्मल जीम अगरा में यूज करने के लिए कोई issues नहीं है आप आम से इसे यूज कर सकते हो तो अब आजाते हैं सबसे important department जो होता है sound का इनमें जो drivers लगवे होए है 11.8 mm के drivers का size आप खुद समझ लो 11.8 mm है तो अच्छा का driver size है तो आप उमीद करोगी कि अच्छ sound बहुत ही अच्छी है और even कि loud भी बहुत है इनकी 40% volume मैंने बाकी जो यह phones test किया ना अच्छे से अच्छे से अच्छे से एक सब्सक्राइब कर सकते हो आपको music mode मिल जाता है game mode मिल जाता है और cinema mode मिल जाता है तो जैसी mode change होता है तो आपकी voice भी change होगी means जब अब cinema mode में होगे तो surround effect आएगा अब बेस थोड़ा बढ़े जाएगा gaming mode में surround effect थोड़ा कम रहेगा लेकिन बेस जादा रहेगा तो बहुत मज़ा आता है यह mores बहुत अच्छे दिये हैं अपो ने और एक तो by default जो रहता है यह पूरे insert नहीं करने पड़ते हैं यह आपके outer ear के पास ही रहते हैं तो आराम से आप comfortably से यूज़ कर सकते हो और बेस कॉलिटी बहुत बढ़िया है इविन कि मैंने जो वाइपर यूज़ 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 बढ़ाया तो उसमें बेस भी बहुत अच्छा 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 बाद रहा था था यह उस चीज़ के लिए मैं इनके ही माइक से बात कर रहा हूं आपको अच्छा है माइक अच्छा है तो आप इवन इसको कॉल्स में यूज़ कर सकते हो कोई तिकत नहीं आएगी तो मैं आपको दिखाता हूं आगे कि ए क्लब में और आउट्डोर के निशन में कैसा काम करता है वो भी आप देख ल अब लिगन ताफिक एडिसमें कैसा काम करता है खुद देख ले तो मेरिंग आप से यह बहुत बढ़िया काम कर रहा है तो आपको देख ले कैमरे के माइक से कि कि इसका डिफरेंस करता है अब देख पार हूंग यह तो अब मैंने क्लब वाला मुज़िक लगा दिया है तो अब आप से बात कर रहो हूंग तो आपके अबाद कैसी जाती सके माइक की तुरफ और अडिया हो जाएगा अब मैं अब मैं अपको कैमरे का मैं किसा काम कर रहा है और यह कैसा काम कर रहा है तो यह काम कर रहा है तो अब इसका माइक देखे कैसा काम कर रहा है तो इसको यू कुछ issues है जो मैं आपको बता देता हूँ, एक issue जो मैंने face किया था, पहला issue, वो था कि इनके जो ear tips है न, ये अगर आपके किसी reasons से खो जाते हैं, तो आपको इन replacement ढूनना थोड़ा मुस्किल हो जागा, कि इनके ear tips थोड़े अलग design के हैं, मैंने कोशिश की थी इनमें दूसरे ये tips लगाने के लेकिन लगते नहीं है, आप इनका design है थोड़ा अलग है, तो इन पर इसके ही compatible ear tips चाहिए, आपको हो सकता थोड़ा search करना पड़े, हो सकता मिल जाए compatible, लेकिन थोड़ा difficult हो सकता है, तो थोड़ा ध्यान से आपको रखना पड़ेगा, दूसरा जो issue मैंने face क किया वो था, कि इसका noise cancellation थोड़ा ना कभी-कभी अजीब behave करता था, for example, जब मैं इन्हें use करता, office से आते हुए या जाते हुए, तो अगर मैं दरवाजी की तरफ बैटा था, for example, तो जब मैं music सुन रहा था, और किसे ने दवाजा बंद किया, तो ना एक अचानक से इसकी आ आवाज लगती है को जोर से, कि जो दवाजी की आवाज है ना अचानक से ना बूस्ट हो जाती है, तो वो लगती है थोड़ा, तो वो मुझे थोड़ा सा खराब लगा क्यों काफी जूर से जटका लग रहता है, तिसरा प्रॉडम, noise cancellation में background hissing sound आती है, मिनसा कि आप noise on कर द अच्छी काम करते हैं, इनकी उनके मुकाबले थोड़ी कम थी, तो अगर इन फीजेश को थोड़ा एगनोर कर सकते हैं, अगर इनको अप इगनोर करते हैं, तो यह बहुत बढ़िया है, बैक अप में बहुत अच्छे हैं, sound quality बहुत अच्छी है, इसलिए मैं रिकमेंड कर अच्छी है, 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 तो अगर मैं मेर AmiCoun phone AC कोनेक्ट नहीं होता है कि समय है क्या थाओड उसे क्णेक्ट हो तो अब है यह इंचे weight तो मेरे हाई दिखाते हूँ को चैन्ट या जो तो मेरें यहाजो तो अदरे देख सेल्च बंगे होय सुने मैं यह वा जो ईमिंड्डोल से works में संद्रेस लिए है यह प्लॉज प्लेफॉज पर बंग करता है अगर आपको अगर गुग्वैशिस्ट आउन करना कर ना है दो पर टैप करो गया अब आपको दिखाता हूँ music controls तो माली आपके music चल रही है आप इसी बटन से यह जो power button है इसी सा music control कर सकते हो प्ले पॉस कर सकते हो आपको दिखाता हूँ मैंसे प्रेस करता हूँ अगर दिखें बजने से चालो हो गया volume control इसके यही से control हो जाएंगे यह पन के अपको इस तरह से press करता रहेंगा volume up down होगी और इससे अगर प्रेस करके रखेंगे तो आपको skip होगे tracks अगर मैं single tap करता हूँ निचे वाले बटन को जो volume control के button है निचे वाला बढ़ाने के लिए उपर अला घटाने के लिए तो अगर मालीजे मैं निचे अला प्रेस करके रखता हूँ तो देखें next track होगा ठीक है previous track के लिए जो घटाने वाला है उपर अला volume बटन उसे प्रेस करना आपको देखें तापके previous and next इसे से हो जाते हैं इसके बाद एक और feature जो इसमें अलग से दिया हुआ है वह है music mode उसके लिए यह जो noise cancellation button है अगर इसको single tap करते हो noise cancellation होता है ठीक है on off होता होता है और अगर आप इसे double tap करते हो तो music mode change होता है तो friends यह थे इसके controls अगे बढ़ता है और आपको मैं दिखाता हूँ आपको कैसे दिखते हैं आपको कैसे दिखते हैं अगर गले में आपको कैसे रखते हो for example इस तरह से लगे रहते हैं तो इसने खराब नहीं अच्छे लगते है आपको कैसे दिखते हैं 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